लोकसभा चुनाव में प्रचार के समय जिस भाजपा ने 400 पार का नारा दिया था, वही पार्टी मतगणना में 300 के पार भी नहीं हो पा रही है। रुझानों की माने तो 250 सीटों से नीचे ही ठहरती दिख रही है इस बार मोदी सरकार। ऐसे में राजनीतिक गलियारों में चर्चा है कि बिहार के सीएम नीतीश को इंडिया वालों ने उप प्रधानमंत्री बनाने का ऑफर दे डाला है। तो वहीं दूसरी तरफ जेडीयू के नेता केसी त्यागी का कहना है कि नीतीश जी एनडीए को छोड़कर कहीं नहीं जाने वाले हैं। अब देखना होगा कि nitish kumar क्या पलटी मारेंगे। वैसे हम आपको बता दें कि इससे पहले ही तेजस्वी यादव ने भी अपने बयानों में nitish kumar को खुला ऑफर दिया था। तेजस्वी के बाद अब इंडिया गठबंधन वालों ने nitish kumar को खुला ऑफर दे डाला है। दरअसल लोकसभा चुनाव के वोटों की गिनती जारी है, जिसमें एनडीए को इंडिया ने कड़ी टक्कर दी है। कहा जा रहा है कि भाजपा अकेले दम पर सरकार नहीं बना सकेगी और उसे 272 के जादुई आंकड़े के लिए साथियों की जरूरत होगी। ऐसी स्थिति में भाजपा के लिए बिहार के cm nitish kumar और आंध्र प्रदेश के chandrababu naydu सहारा बनते दिख रहे हैं। जेडीयू ने बिहार में कुल 15 सीटों पर बढ़त बना रखी है और TDP ने आंध्र में 16 सीटें पाई हैं। यही नहीं, आंध्र प्रदेश में तो chandrababu naydu और भाजपा का गठबंधन करीब 150 सीटों से आगे चल रहा है और इस तरह नायडू की लॉटरी लग गई है। वो राज्य में सीएम बनने वाले हैं तो वहीं केंद्र सरकार में भी उनका दखल होगा। पहले भी दोनों नेता किंग मेकर रहे हैं और अटल बिहारी वाजपेयी के दौर में सरकार का हिस्सा थे। इस तरह नायडू और nitish kumar के लिए एक बार फिर से पुराना दौर लौट आया है। नायडू के लिए तो ये बड़ी सफलता है क्योंकि उन्होंने 17 सीटों पर ही चुनाव लड़ा था और 16 पर बढ़त बना रखी है। यदि TDP की 16 और जेडीयू की 14 सीटें भाजपा को मिलती हैं तो लगभग 245 सीटों वाली पार्टी 275 के दावे के साथ सरकार बना सकेगी। इसके अलावा एकनाथ शिंदे की लीडरशिप वाली शिवसेना भी 7 सीटें जीतती दिख रही है। ऐसे में दो नायडू के लिए ये तो बड़ी सफलता है क्योंकि उन्होंने 17 सीटों पर ही चुनाव लड़ा था और 16 बढ़त बना रखी है। यदि TDP की 16 और जेडीयू की 14 सीटें भाजपा को मिलती हैं तो लगभग 245 सीटों वाली पार्टी 275 के दावे के साथ सरकार बना सकेगी। इसके अलावा एकनाथ शिंदे की लीडरशिप वाली शिवसेना भी 7 सीटें जीतती दिख रही है। ऐसे में 280 के पार का आंकड़ा आसानी से सरकार बनवा देगा। आपको बताते चले कि chandrababu naydu तो भाजपा के साथ 2014 और 2019 में भी साथ थे, लेकिन बाद में कांग्रेस के साथ चले गए थे। फिर इसी साल मार्च में वो एनडीए में वापस लौट आए। तो वहीं nitish kumar भी indiaalliance का गठन कराने वाले नेता थे, लेकिन चुनाव से ठीक पहले वो भाजपा के साथ आ गए। अब दोनों दल मिलकर बिहार में सरकार चला रहे हैं। इस तरह भाजपा के लिए ये अच्छा ही रहा कि चुनाव से ठीक पहले ही chandrababu naydu और nitish kumar उसके साथ आ गए। अब उसके लिए इन्हें मैनेज करना उतना कठिन नहीं होगा और आसानी से सरकार का गठन कर पाएगी। आपको बताते चले कि एनडीए में भी पवन कल्याण भी हैं, जिनकी पार्टी 2 सीटें जीत गई है। यही नहीं, चिराग पासवान की पार्टी लोक जनशक्ति रामविलास भी पांच सीटों पर आगे है। एक सीट पर अजीत पवार की एनसीपी आगे है। यदि इस पूरे आंकड़े को मिला दें तो एनडीए के खाते में 290 सीटें पहुंच सकती हैं। इस तरह भाजपा सरकार बनाने की ओर है, लेकिन ये सीटें उसकी अपेक्षा के अनुसार बहुत कम है। इस तरह एनडीए सरकार को अपने पूरे कार्यकाल में nitish kumar और chandrababu naydu की ही भरोसे रहना होगा। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।